हेलो प्यारे बच्चो मिले चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं तो बच्चो इस वीडियो में हम कक्छा साथवी की हिंदी बुख है जिसका पाड़ 25 है यातायार शुरक्षा इसकी क्यूसर अंसर हम इस वीडियो में सोल्व करेंगे तो चलिए बच्चो वीडि दिये गए बच्चो तो इनके हम उत्तर लिखेंगे तो किस प्रका से इनके हम उत्तर लिखेंगे तो क्यूसर नंबर का है बच्चो किस घटना के कारण कक्छा में सडक नियम्मों पर चर्चा हुई तो उत्तर है बच्चो सडक पर खेल रहे बच्चो के द्वारा कक्छा के एक चात्र अनिल के माते पर क्रिकेट की बोल लगने से गंभी चोट लग गई थी मलब जो सड़क पर बच्चे खेल रहे थे तो उनकी जो बोल थी वो अनिल के माते पर लग गई थी जिसे क्या होगा उसको चोट लग गई थी अत्या कक्षा में सडक के नियम पर ज़जा हुई कि मетрल assess के क्या नियम होते हैं हमें सडक पर खेलना नहीं चाहिए सडक नियमों का पालन न करने से किया पहलाम हो सकता यडि हम जो सडक नियम यद्यात के नियम है अगर हम इनका पालन नहीं करेंगे तो क्या होगा तो उत्तर है सड़क नियमों का पालन ना करने पर बाहन आपस में टक्रा सकते हैं ना बाहन आपस में टक्रा सकते हैं जिससे बाहन चालक चालक याने जो चलाने वाला है या उसमें बेठे व्यक्ती को गंबी चोठ लग सकती है, या मेत्यू भी हो सकती है, या आपने देखा हो को एक्सिडेंट हो जाता है जिससे लोग मर जाते हैं नेक्स्ट क्यूसन है जेबरा क्रोसिंग क्यों बनाई जाती है आपने देखा हो कि बच्चों रोड पार करने के लिए जेबरा क्रोसिंग बनाई जाती है न तो उत्तर है सड़क पर पेदल चलने वाले व्यक्तियों को रोड क्रोस करने के लिए या रोड पार आप क्रोस की ज यदि किसी सड़क पर आप जा रहे हो और किसी का एक्सिडेंट हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए तो उत्तर है यदि आपके सामने सड़क पर कोई दुरगटना हुई हो या कोई एक्सिडेंट हो गया हो तो आप 108 नंबर पर फोन करके ambulance बुला कर दुरगटना गेस्ट की सहायता कर सकते हैं सड़क पर खेलना उचित क्यों नहीं है उत्तरे बच्चों सड़क पर खेलने से आते जाते लोगों वह खेलने वाले खिलाडियों को बाहन से चोट लग सकती है इसलिए सड़क पर खेलना उचित नहीं है या सड़क पर खेलना अच्छी बात नहीं है प्रस्न के मांग दो है बच्चो पाट के आधार पर रिक्तिस्तानों की पूर्ति कीजिए तो यह हमें भना है तो पहला है सड़क नियमों का पालन करने से हम इधर आजाएगा बच्चो सुरक्षित हम सुरक्षित रहते हैं ठीक है फिर है सड़क पर चलने के नियमों को यातायात के नियम केते हैं क्या बोलेंगे यातायात के नियम केते हैं नेक्स्ट है बच्चो पेदल चलते समय हमें किस पर चलना चाहिए अभी हमने पढ़ा था बच्चो जेबढ़ा क्रोसिंग, ठीक है जेबढ़ा क्रोसिंग पर चलना चाहिए गहे, सडक पार करती, और देखना चाहिए तो यहां आ जाएगा, दायें, और, और, बायें, और, देख लेना चाहिए रेलवे, फाटक बंद होतों तो कहां से नहीं निकलना चाहिए तो इसका उत्तर बच्चे हो जाएगा अगल बगल और नीचे से, आप इधर लिख़ जीओ में, अगल बगल और नीचे और नीचे से, तो यह यहाँ पे लिखना है। कि जो खालिस्तान है यह इतना लंबा इडर इस पर लिखना है जगे छोटी थी इसलिए मैंने इदर नहीं लिखा आप क्योस्ट्र नमर ठीरे जोड़ी मिलाईए तो देखिए बच्छो जोड़ी मिलाना है अब अस्पताल का चिन देखो यह प्लस का चिन जो होता है वो किसका यह दिया है यह बोजना लए चमच वगेदा दी हुए यह तो यह बोजना लए का चिन ठीक है यह अस्पताल का चिन हो जाएगा आगे श्कूल यह बच्चे दिखराए ना तो यह आगे श्कूल है इससे इसको मिला देंगे आप क्यूस्ट्र नमबर फोर है ट्रैफिक जो की बत्तियां होथी हे एक ग्रीन रंग की एक को ती रेट रंग की और एक यलो कलर की थीक यान经 लाल पील और हराई है ना तो ंचीतर बनाकर उनका 8 लिखिए आपको बताना है पहले आपको इस जितर बना दीना अर्थ लिघना है तो लालबित् dealing का बोलती बोलती है रुकिए लालबिती में हमें है क्या करना पड़ता है ड्यक्ता प्रकुला यूट जालबती जल रही हूं तो हम कर लीजेगा बच्चो जब वीडियो में नहीं स्वाप्त करते हूं इसका नेक्स्ट पार्ट हमें जल्दी अफ्लोड करूंगी तब तक वीडियो अच्छी लगे लायक जिरू करना चैनल पर ना है तो फ्रीज चैनल को सिस्क्राइब करना नहीं पूलना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद